मैं सेल्फ मुझाहित खान और आपका प्यारा साच चैनल आइडियल कुछिंग क्लासेज आकोला तो प्यारे बच्चों आज हम अलकोहल फिनॉल एंड इथर्स इस चेप्टर का लेक्चर नंबर 11 लेकर आए हैं जिसमें हमारा टॉपिक शिरू था केमिकल प्रॉपर्टीज आफ अलकोहल तो इससे पहले के लेक्चर में हम अलकोहल के दो केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ लिये थे लास्ट लेक्चर पढ़े थे हमने इस्टेरिफिकेशन ठीक है तो दो केमिकल प्रॉपर्टिस में ध्यां से दिखिएगा कि हम क्या पढ़े थे क्या आर बॉण ओएच आर बॉण ओएच अलकोहल में दो पोलार बॉण पे डिजाइन रहता एक यह ओएच वाला और एक दो पे दो लेक्चर में हमने है एश कॉसे बॉण ब्रेक्डाउन किये थे ओक्सिजन और हैड्रोजन वाला है अब देखिए आज के लेक्चर में हम बॉण ब्रेक्डाउन करेंगे सी बॉण को रियक्शन इनवाल्विन ड्यू टू क्लिवेज ओफ आर बॉण ओ एच तो यहां पर आपको कौन सा बॉण ब्रेक्डाउन करना है आर बॉण सी वाला आर बॉण ओ वाला मिस सी बॉण ओ ठीक है न अभी ताक के पढ़े थे हमने इसे वालतों भी ठीक है न तो आज के लिक् ओ एच ठीक है अब इसमें नंबर वन है एक्शन और हाइट्रोजन हालाइट है एच एक्ष का रियक्शन करवाना है अलकोहल के साथ में एक सिंपल आइडिया एक पर क्या अलकोहल का अगर हम रियक्शन करेंगे आर बॉन्टो एजट्रीटेड विद एच एक्स ठीक है न तो हुआ न तो एच्टू ओ बाहर क्या होता जिद्रीस में है च्टू ओ वाहर है ठीक है देखिए और आर बाउड एक्स प्लस एच्टू तो कहने कि ने का मतलब यह है कि इसमें क्या क्या होगा इसमें होता नीक्लियो-फ्लिक, सब्स्तिटिशन- means SN1 reaction यहाँ पर nucleophile substitute के हम ने क्या OH हटा करके X लगा दिये X भी क्या है यह H positive X negative और यह R positive OH negative तो एक nucleophile को हटा करके हमने यहाँ पर उसकी जगद दूसरे nucleophile को लगा दिये that is nucleophilic substitution reaction बरावर अब HX, HX क्या हैगा ठीक है रहा, HCL, HBR और है तो order of acid character याद रखेगा order of acid character ठीक है रहा order of acid character तो सबसे strong acid रहेगा HI, फिर HBR और सबसे weak acid इन तीनों के comparison में HCL और HF जो है तो ओल्लिटी weak acid के example है, लेकिन यहाँ पर हम discuss करेगे, HI, HBR और HCL ठीक है ना, तो ध्यान से देखिए आप क्या पहले हम HCL का detail study करेगे, बाद में HBR और उसके बाद में HI ठीक है ना, मांग लीजिए CH3 bond CH2 bond OH plus HCL in presence of ZNCl2 but unhydrous है ना, इसी को बताते हैं हम Lucas reagent क्या होते हैं इसको Lucas reagent क्या रहेगा HCL plus ZNCl2 यह है unhydrous और यह है concentrated HCL means जब भी alcohol का reaction concentrated HCL के साथ होगा in presence of ZNCl2 2 Gues तो क्या हो जाए होते हैं H2O बाहर CH3 bond CH2 bond CL plus H2O ठीक है ना second example मैं आपको में के जनके थुरू बताऊगा कि इसमें tertiary वाला Q-based रहेगा CH3 bond CH bond CH3 bond OH plus HCL but concentrated in presence of ZNCl2 but ZNCl2 concentrates रहेगा unhydrous ठीक है ना तो यह है का OH और H HCL बाहर निकल H2 बाहर निकल लिए CL इदर ट्रांसफर CH3 bond CH bond CH3 bond CL plus H2 तो यहां पर क्या तैयार होगा इथिल अलकोल से तैयार होगा HOS बाहर निकल लिए हमने CH3 bond C bond CH3 bond CH3 bond CH3 bond CM plus H2 है ना तो यहां पर इसका order of reactivity जो है order of reactivity कौन से वाड़ा अलकोल का अलकोल का सबसे बेश रहेगा तो टर्शरी सेकंडरी और प्राइमरी प्राइमरी में कोई प्रेशिपिटेट तैयार नहीं होता है एलिफेटिक के लिए सबसे ज्यादा प्राइमरी में कोई प्रेशिपिटे तैयार होता है लिकिन थोड़ा टाइम नहीं लगेगा और टर्शरी अलकोल का रेक्शन अगर Eccl के साथ में होना तो वेयरी रैपीड लिबहुत फास्ट है ना अब जिसका प्रिस्पिरेट बेस्ट और बहुत फास्ट तयार होगा वह सबसे ज्यादा और सबसे ज्यादा रियक्टिव अलकोहल रहेगा तो इस बेसिस पर हम बताएगी यह लुकास टेस्ट में आएगा आगे कि टर्शरी वाला अलकोहल जो है और यहां पर प्रैमेरी अलकोहल का रियक्षन एसल के साथ करेंगे तो यह वह अल्गा मतलब इसमें पीपीट तयार नहीं होगा घर होताँ तो बहुत स्लोली होगा ठीक है तो आप फॉर्श करके नोट कर दीजिए मैं आपके इसका मेकरिशम बताता इसमें आब याद रखने सब्सक्राइब करते हैं इसमें लुकास रेजन का क्यों यूज़ करते हैं यह आपको मेकरिजम के तुरू समझा देता है ठीक है एक काम कीजिए आप पॉस करेक्टी नोट कर लिए इसको देखिए यह सारे आपके कंसेट क्लियर हो जाएगे कि इसमें निक्लोफिक सब्सक्राइब करेगा तो स्नूल इंगे रेटेंशन और बैक से अटेक करेगा वही टोपिक को देखना है वे डेटेल समझना है जहां से देखिएगा क्या मेकनिजम हाँ मेकनिजम समझे लिए आप इसका हाँ देखिए यह छोटा सा रीक्षन यही था ना क्या देखिए इसका मेकनिजम कैसा है क्या अब दियां से देखिए इसका मेकनिजम कैसा है क्या मैं यहां यूज़ किया शी है शीए थ्री बाण सी बांड शीए थ्री बांड और अच अब इसका रेशन का हुए हमने ZNCL2 के साथ में बट अनाहेटरस और ZNCL2 यह है लेविस एसिट क्या है बताईए लेविस एसिट क्योंकि यह है इलक्ट्रोन डेफिशन्ट स्पेसिस अब सिंपल सी बात है जब इसके पास इलक्ट्रोन की कमी होगी है नो तो यह इलक्ट्रोन इलक्ट्रोन डेफिशन्ट स्पेसिस है तो यह पर ओक्सिएन क्या करेगा इसको इलक्ट्रोन की जोड़ी प्रोवेट करेगा लगए तो चरह दौंड यहां तक है समझ गया ठीक है तो सिंपल सी बात है कि अगर ऑक्सियन इंटंग पर पॉजिटिव चार्ज परेजेंट हो मिस अगर मोर इलक्टरो निगेटिव एडम पर अगर पॉजिटिव चार्ज परेजेंट है तो वह highly unstable हो जाता अब कौन सभी स्पेसिस क्या चाहेगा कि उसने स्टेबल होना तो ऑक्सिएंग क्या करें है कि इस कार्बन के लक्ट्रों को अपनी तरफ खीश लेगा और यहां पर यह तयार कर देगा इस तरह ऐसा अब यहां पर क्या होता है कि निकलोफेल तो हमने अटक किये थे हैं एच सी एल मींज एच पॉसिटिव और सियर निगीटिव यही था ना था तो यह स्यल निगीटिव यहां पर आकर अपॉस हो जाएगा C Less 3 बॉइंद camping like to होगे एप्रोच ठीक है और एच पॉजेटिव मतलब यह वाला क्या एच पॉजेटिव यह इसके साथ में एप्रोच होकर रिखे एच टुब बाहर निकल देगा और जैड़ेज्च एड़ेज्च बाहर और यहां पर तयार हो गया टर्शरी है ना ब्यूटिल क्लॉराइट अ अब आपको पता है क्या रेट इस डिर्टि प्रोच्टनल टू था स्टैबिलिटी आफ कार्गो केटायन क्या सबसे ज्यादा इस्टेबल कार्गो केटायन कौन सा रहेगा तो टर्शरी वाला फिर सेकंडरी और फिर प्रामरी अब सुचिया आप कि अगर मैं इसकी अगा प अगर बराबर ना तो यहांपर प्रामरी कार्गो केटायन मंता था बट रहे नो डेक्शे कार्गो केटायन के साथ में वेरी इजी हो जाता लुकास रेजन के सब्सक्राइब तो समझ में आगे इसमें कुछ डाउट है कि में की रिजन समझ गए अब यहां पर देखिए क्या कौंको सा रेक्षिन बताद में आपको क्या इसमें SN1 रियक्षिन होगा कि निकलोफाई जो है इस कार्बोकेटायन पर इन फ्रंट एस फ्रॉम बैकसाइड अटेक करेगा मतलब इसमें कौंको सा कॉन्फिग्रेशन होगा रिटेंशन प्लस है नो इन्वरजन यह आपने SN1 में पड़ाऊ होगा रिटेंशन एंड इन इस निकलोफाई मतलब इनकलोफाई इन फ्रंट एक किया तो इसमें रिटेंशन इन इन कॉन्फिग्रेशन और बैक से एक किया तो इन्मर्जन इन कॉन्फिग्रेशन आपको समझना आप ठीक है ना आप देखिया आप चलिए पॉस करके नोट कर लिजी इसको हां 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 थोड़ा रेपिटिया अपनूख कीजिए इसको आई हो मैं समझता हूं है क्या इसका मेंकी निजम आपको समझने आगा होगा है ठीके ना कि देखिए तो इस पर से कंसिट के समझना आपको लुकास रेजन क्या है बताइए लुकास रेजन बरबर यह है अब लुकास रेजन चलो लुकास रेजन चलो लुकास टेस्ट कह समझे लुकास टेस्ट मैं आपको समझता धिया देखिए रहा देखिए माली जी मैंने यहां पर आपको अलकोहल का मिक्सचर दिया जिसमें वन डिग्री टू डिग्री और थ्री डिग्री अलकोहल है तो आपको पता नहीं कि वन डिग्री टू डिग्री और थ्री डिग्री अलकोहल है ठीक है यह फिर तीन सेंपल देने हमें आपके पास एक दो तीन सेंपल वन डिग्री टू डिग्री और थ्री डिग्री अलकोहल अभी आपको पता नहीं कि वन डिग्री है टू डिग्री त कौन सा है और आप आपको वर की दिदी के भी इसमें पैच्छा ना कि प्रैमरी अलकोहल कौन सा है सेकंडरी अलकोहल कौन सा है तो आप रेक्शन कैसे करेंगे देखिए क्या जब भी तीन डिगरी अलकोहल का रेक्शन लुकस रिजन के साथ में होता है में से एक्टल एक्टल तो इसमें ठीक है रहा हुआ पीली पीडी किसके तया है आर सी और ऑ गयर कि अनुदि तयार हो जाएगे किसके आर सी ऐल के रहे किति तयार हो जाएगे फिर सेकर्ड सेंपल था आपके पास में सेकर्ड डियर को जो आपको भी बता नहीं था उसमें हमने लुकास रेजन डाले इसमें भी भाई पीपीटी तयार हुरे किसके सर रसेल के तयार हुरे इसके लिए टाइम जो है 5-10 मिट लगा तो बसा टाइम लग रहा है इसके टाइम डियरेशन फ्य मिनिट्स है ना बट प्रैमरी अलकोहुल ट्रीटेर विट लुकास रेजन तो नो प्रिसिपिटेट इस फॉर्म है ना तो तीन सेंपल को आप कैसे पेचान देंगे क्या अगर रैपिटली पीपीटी तैयार हो जाएगी लेकिन कौन से है वही पीपीटी तो रहेगा टरशरी अलकोहुल और थोड़े 5-10 मिट की बीच में पीपीटी तैयार होता है तो इस बेसिस पर मैं आपको बता सकता हूं कि सबसे बेस्ट रियक्टी सबसे रैपिटली रियक्शन क तरिशरी अलकोहुल का लुकास जीजिए के साथ फिर सेकंडरी अलकोहुल फिर प्रैमरी अलकोहुल ठीक है ना ओर्डर समझ में आ गया जो मैं आपको इससे पहले ओर्डर बताया था ठीक है इसमें कोई डवट है कि आपको पक्का हां चली दिखिए इपास करके नोट कर ल हां हां देखिए C3H7 bond C C2H5 bond OH bond H plus HCl concentrated ZnCl2 anhydrous etc ठीक है अब यहां पर देखिए आप यह है कौन सा अलकॉल सर्य सेकंडरी अलकॉल है सराब इसको टरशिरी कर दो ओके चली हम इसको टरशिरी कर दी है कर दी है क्यों कि आप इसका रेक्शन करवा रहे हैं है अब यहां पर यहां पर एक कारवन से चार डिफरेंट एटम और गुरूप अटेश है अब यहां पर रेक्शन होना है तो यह तयार क्या कर देगा च ने क्या है सी थी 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 एक शी थी एच सेवन बांड सी टू एच फाइव बांड सी एल बांड सी एच थी एक तो यह प्रोड़क बनेगा अगर एच बनता है क्योंकि इसमें दोनों इसमें को इसमें उता है ऐसे नों निकलोफिलिक सप्टूडिशन रियक्टाइब है यह जू ना फोड़क अगर प्रोड़क एच बन गया मतलब यहां से हमने ओषडा करके शी लगा दी तो इसको बोलेगे हम ओंड है इन कॉंफिगरेशन और इसके अगेस्ट में हो गया यह अगेस्ट में एपोजिट डारेशन चेंज कर इए इन वर जन इन कॉंफिगरेशन कंसेप्ट समझ में आगा आपको हाँ सर ठीक है और इसी के यह दोने की मिक्चर को बोलें है हम रेसमेट्स और रेसमिक मिक्चर क्योंकि यह हो सकता है है डेक्स्ट्रो एंड लेवो डी एंड एल समझ में आगा आपको ठीक है इसमें को डाउट है कि कोस्च्चन है हो कैंड विडिस्टिंग्विश आप यहां पर ब्युटेल टू ओल और टू मिधिल आप यहां पर ब्युटेल टू ओल और टू मिधिल प्रोपेन टू ओल को कैसे डिस्टिंग्विश करेंगी सिंपल सी बात यह सेकंडरी अलकॉल है वो टर्शियर अलकॉल है यहां पर यूज कर दें हैं यह क्या है क्या हो जाएगा सर्यां का लेकिन टाइम नग रहे हैं पर 5-10 मिट्स अलकॉल प्लस एलगा लिकिन अगर आउप यहां पर यूज़ करेंगे, 2-methyl-propane-2-ol plus HCl in presence of ZnCl2, है न, बट, unhydrous पता है हमारे को, unhydrous, H2 बाहर निकाल गेंगे, CH3-bond-CH3-bond-CH3-bond-CH3-bond-Cl plus H2O, तो इसमें वहाई-PPT इमीजेट में तयार होगी, है न, तो कैसे distinguish करेंगे, आप दोनों separate करेंगे, जैसे आप इसमें लुकास एजन एड करें, तो rapidly अगर वहाई-PPT तयार होता है, तो यह रहेगा, 2-methyl-propane-2-ol, जो mix हो जाएगा, ZnCl2 के साथ, और 5-10-meth के वीच में फिर mix होना, butane-2-ol, ऐसा हम distinguish कर सकते हैं, चलिए pause करके note कर लिजिए आप, आप, किये, ओके, चलिए, अब HX में second example है, HBR की, है न, देखिए, HBR, hydrogen bromide, देखिए, CH3-Bond, CH2-Bond, OH, CH3-CH, CH3-OH, CH3-Bond, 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 होई, पता है मैं भी टर्चरी वारा सबसे ज्यादा रियक्टिव लेगा हो, लेकिन यहाँ पर देखिए कि HBR जो है, है यहाँ पर हम यूज करेंगे एक तो concentrated H2SO4 जो फिर concentrated HCR, क्या होजए, क्या इतिर अलकोर treated with HBR, H2O बाहर निकाल गें हमने, CH3-Bond, CH2-Bond, BR, PLUS H2O, सेकर्ण बाले एक्जामपल, HBR in presence of H2SO4 और यह concentrated H2O बाहर, CH3-Bond, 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 BR, ओके, हाँ सार, PLUS H2O, थर्ड एक्जामपल देखे, tertiary butyl alcohol treated with HBR in presence of concentrated H2SO4, H2O बाहर, CH3-Bond, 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 BR, PLUS H2O, सार, इसमें कुछ doubt नहीं है हमारे को, ठीक है ना, लेकिन HI का गर हम reaction करेगे, तो HI का primary वाले में सबसे ज्यादा रियक्टि हो जाता, ज्यादा रियक्टि हो जाता, क्या CH3-Bond, CH2-Bond, OH, PLUS HI, इसके साथ में किसी catalyst की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्या कि हमने हैं से, सार, CH3, CH2, है ना, OH, CH2 बाहलनी पाहलनी सार्वनिया से, CH3-Bond, CH2-Bond, I, PLUS H2O, इधिल-I, हाँ सार, ठीक है, अगर मैं इसकी जगर ये यूज़ किया, CH3-Bond, CH, CH3-Bond, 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 OH, PLUS HI, ठीक है ना, तो यहां पर CH3-Bond, CH3-Bond, CH2-Bond, CH3-Bond, पालना, कैसर यहां से OS अटा रहते हैं, हम, और ILA काते रहते हैं, लेकिन यहां पर ही कैसा हो गया, तो इसको हम समझेंगे, detail, mechanism के थुलो, ठीक है ना, यह easy or a topic था, इसलिए मैंना 4G की speed में score आ दिया, ठीक है ना, और इस type के ही question examination में पूछे जाते हैं, जिसमें हम बहुत गलती कर लेते हैं, option में जो आपके दियार में topic है वो भी रहता, कि OH अटा करके आय लगाती है सर हमने, नाम भी देंगे इसका, 1, 2, 3, 4, है ना, 2, 3 methyl हां सर, 3 methyl है ना, butane और 2ol सर, है ना, अरी ओल्टा निद्धिय के हैं पर I होना चाहिए, I है और यह H2O बहा, यह क्या हो जाएगा, हाँ, 2 methyl हां सर, ठीक है ना, 2 methyl और आगे क्या है, 2 iodo, तो I पहले आएगा, 2 iodo, 2 methyl और butane, लेकिन खास पाहिए क्या धहां से देखिए, पहले मैं गलती से लिग दिया था, कि OH I होना है पर substitute, कि यहां का H और यह OH निकाले हैं हमने, जबकि I यहां जोड़ना चाहिए था, यहां क्यों जोड़ा, देखिया हो, मेकिनिजम इंपोर्टन है, अच्छा topic है, ध्यान से दिखिएगा, CH3 bond, CH bond, CH3 bond, CH bond, CH bond, OH bond, CH3, ठीक है, और HI का पर यह हम अटैक करवारे, अच्छ पॉजिटिव, पर अच्छ पॉजिटिव कहां पर आके अप्रोच होगा, जिसके पास एलक्ट्रॉन एक्सेस है, अक्षेन एटम के पास, अक्षेन इसको एलक्ट्रॉन पेर डोनिट करके, कोडिनेट बॉन्ट तयार कर ला, CH3 bond, CH3 bond, CH3 bond, CH3 bond, OH, इस पर चार्ज आगा, पॉजिटिव, ऑक्षेन ने कहां के एलक्ट्रॉन पेर डोनिट कर दिया, हिड्रोचन को, किया डोनिट, बाद में क्यों है कि जब इस तरह का कमपॉण्ट तयार होते हैं, तो इसको होता डिह होता है, होगे डेर, यहां पर चार्ज कोन सा है, सर पॉजिटिव चार्ज, CH3 bond, CH bond, CH3, CH3 और यह पॉजिटिव, एस तो बाहर निकाल लिए, अब यहां पर देखिए, यह सेकर्डरी कार्वोगेट आयन है, अगर मैं यहां पार इसका हाइड्रेट शिप्टिंग करवाता ह हो, ह निकेटिव शिफ्टिंग, यहां वन डू टू, एक कार्वन से दूसरे कार्वन पर यह वाला, यहां शिफ्टिंग है, यहां तो इस ओर के साब से है, यहां पर शिफ्टिंग हो जाएगा, तो यह बना देगा यहां पर इस तरह, CH3 bond, C, bond CH3, bond CH2, bond CH3, यहां पर चार्ज आगा positive, अब इस पर अटाइट करेगा कोन, आए नेगेटिव निक्लोफाइज, तो कहां पर आपर अपर अपरोच होंगा, जहां पर, इलक्ट्रोन डेफिशन है, तो यह तयार हो जाएगा, CH3 bond C, bond CH3, bond CH2, bond CH3, bond I, देखिए आप, यह थे इसका रिज़र, मेंकी रिज़र के थुरे topic समझ में आता, very very important topic है, अच्छे से पढ़ लेना इसको, ठीक है, pause करके note कर लिजिए, ठीक है ना, shifting concept समझ में आ रहे है, ठीक है सर, हाँ, एक last topic है, अगर अलकोर कर HL, HI के साथ में हो, और वहां पर आपको red phosphorus दे दिया, तो अलके मनता, देखिए, माल लिजिए, यहां पर आपको अलकोहल दी दे लिखे, CH3 bond CH2 bond OH, ठीक है, CH3 bond CH2 bond OH, प्लेस HI, और यहां दे दे आपको red phosphorus, क्या दे दे, red phosphorus, तो आप क्या करें, यहां पर आपको इसका reduction करवा देना, हम दो मोल लिए लिए इसके, हां सर, H2O बाहर, एक H, इसको इदा ट्रांसपर कर दी हमने, CH3 bond CH3, ठीक है, प्लेस, क्या दिकार लिए बाहर, H2O plus I2, हो दे, H2O plus I2, कंसेट समय आपको, क्या ethyl alcohol का reaction, हम HI के साथ करवारे, in presence of red phosphorus, to use alkyl, अगर यहां पर red phosphorus नहीं दिया, तो फिर ethyl iodate बनेगा, है न, क्या है, हां सर, reducing agent, ठीक है, तो चलिए आप जब तक के पढ़ा ही करते रहें, इसकी बात की lecture में लिखे आएंगे हैं, क्या reaction of alcohol with PCL3, PCL5, SO, CR, ठीक है, बाई,